स्ट्रक्चर सीखेंगे mitochondrion का, स्पेशली mitochondrion या mitochondria. Mitochondrion सिंगल को बोलते हैं, mitochondria लेंदी नंबर में बोलते हैं। अब सबसे पहली बात क्या है, सबसे पहले mitochondria बनाने के लिए हम ऐसे दो पैरेलल लाइन स्ट्रक्चर बनाएँगे और इसी से एक तीसरा पैरेलल लाइन स्ट्रक्चर बना दिया, ठीक है। इसको हमने यहाँ से ऐसे ऐड किया जैसे आपने बैक्टीरियल स्ट्रक्चर सीखा था, इसको भी हमने यहाँ से ऐड किया, इसको यहाँ से ऐड किया, इसको यहाँ से ऐड किया, ऐसे थोड़ा सा, ओके। इतना करने के बाद हम इस पूरे स्ट्रक्चर को ऐसे डॉट लाइन से फीड कर दिया। इतना करने के बाद अब हम mitochondria के इनर मेम्ब्रेन की बात करते हैं, ठीक है। सबसे पहले ध्यान दीजिएगा, ये है mitochondria का आउटर मेम्ब्रेन, ओके। mitochondria का इनर मेम्ब्रेन बनाने में थोड़ी सी सावधानी हमको रखनी है, ध्यान से देखिएगा। ऐसे एकदम फ्री हैंड से आपको बनाना है, इसको किधर भी आप फोल्ड कर दो, ऐसे किधर को भी, बस कोशिश ये रहे। इतना स्ट्रक्चर बनाया तो ये हमने बना दिया इनर मेम्ब्रेन। क्या बनाया? Inner membrane, okay. इनके बीच का जो स्पेस है ना, इसको बोलते हैं इंटर मेम्ब्रेनस स्पेस। क्या बोलते हैं? Inter membranous space. अब जो हमने अंदर की तरफ ये फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस बनाया है, इन प्रोजेक्शंस को हम क्रिस्टी बोलते हैं। और जरा ध्यान दीजिएगा, इन पे आपको इस तरीके से हनुमान जी की गदा, that is called F one particles, ये गदा लाइक स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है, ठीक है ना। तो ऐसे आपको सारे स्ट्रक्चर्स को ऐसे एफ वन पार्टिकल से ढक देना है। इतना करने के बाद तो इन स्ट्रक्चर्स को जो आपको ऐसे दिख रहे हैं ना, हनुमान जी की गदा सदृश स्ट्रक्चर, इनको हम एफ वन, ये एफ ज़ीरो और ये एफ वन, या F zero F one particle, या इसी को हम ऑक्सीसोम, ऑक्सीसोम भी कहते हैं। अभी क्या है, इतना बनाने के बाद हम अंदर की तरफ इसके फ्लूइडी स्ट्रक्चर को बनाएँगे। mitochondria के अंदर का ये फ्लूइडी स्ट्रक्चर है, इस फ्लूइडी स्ट्रक्चर को कहते हैं हम लोग, क्या बोलते हैं, मैट्रिक्स। मैट्रिक्स बनाने के बाद जो है mitochondria के अंदर आपको ऐसे सर्कुलर डीएनए बनानी है, Circular DNA. Circular DNA बनाने के साथ ही साथ आपको छोटे-छोटे नंबर में राइबोसोम्स भी दिखा सकते हो, सेवेंटी एस राइबोसोम। तो ये हमने सेवेंटी एस राइबोसोम्स दिखा दिया। और साथ ही साथ इसमें आप लिख सकते हो mitochondrial एंजाइम्स या एरोबिक एंजाइम्स, जो कि एरोबिक रेस्पिरेशन में आपका ये हेल्प करेंगे। तो ये हमने स्पेशली बनाया mitochondria का structure. So next figure is chloroplast. So in the case of chloroplast, आप दोबारा आपको you draw first line, second line and third line. Okay, first line को हमने यहाँ से ऐसे ज्वाइन किया। ओके, ठीक वही फंडा जो हमने इसके पहले अप्लाई किया था। और तो हमने ऐसे इसको फीड किया। फीड करने के जस्ट बाद आपने जैसे mitochondria में अंदर की तरफ इनर मेम्ब्रेन को धसाया था, यहाँ पर ऐसा बिल्कुल कुछ नहीं करना है, हमें इसको एकदम स्ट्रेट लाइन ऐसे ले चलनी है। तो हमने ऐसे स्ट्रेट लाइन लिया, ठीक है। तो mitochondria के स्ट्रक्चर में ये है आउटर मेम्ब्रेन, सेम वैसे ही जो पहले हमने देखा था वैसे ही लगभग होगा। इनर मेम्ब्रेन और बीच का जो स्पेस होगा inter membranous space, inter membranous space. इतना करने के जस्ट बाद आपको जो है इस chloroplast के अंदर आपको कुछ ऐसे स्ट्रक्चर बना रखने हैं। ध्यान से देखिए, ऐसा कुछ, ठीक। एक और बनाते हैं ऐसे, बहुत ही आसान है। ऐसे बनाया और इस स्ट्रक्चर को कुछ इस तरह के स्ट्रक्चर से हमने ऐसे ऐड कर दिया, ठीक है। तो आइए नाम जानते हैं। इस पूरे स्ट्रक्चर को हम कहते हैं <clears throat> granum और एक को बोलते हैं थाइलाक्वाइड। जैसे आप समझ लो कॉइन लाइक स्ट्रक्चर है, सिक्के हैं के ऊपर रखे हुए हैं, तो एक सिक्के को बोलेंगे थाइलाक्वाइड और पूरे स्ट्रक्चर को बोलेंगे ग्रैनम, ठीक है। इस स्ट्रक्चर को बोलेंगे स्ट्रोमा लैमेली। इसके जस्ट बाद हमें यहाँ पर वापस सर्कुलर डीएनए दिखाना है, that is जैसे हमने mitochondria में दिखाया था सर्कुलर डीएनए। सर्कुलर डीएनए बनाने के जस्ट बाद जो है आपको बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट बनाना है, ठीक है, तो ये जो फ्लूइड स्ट्रक्चर देख रहे हो that is stroma. क्या बोलते हैं इसको? स्ट्रोमा बोलते हैं। That is site for the light, sorry dark reaction. Okay, इसके अलावा छोटे छोटे नंबर में आप सेवेंटी एस राइबोसोम्स और नेक्स्ट इसके अंदर कुछ स्पेशल टाइप के एंजाइम्स होंगे जो कि फोटोसिंथेसिस के लाइट और डार्क रिएक्शन में इन्वॉल्व होंगे। तो लिख सकते हो आप फोटोसिंथेटिक, फोटोसिंथेटिक एंजाइम्स जो लाइट और डार्क रिएक्शन में आपके इन्वॉल्व होंगे। तो इस प्रकार से हमने जो है, मैं आपको दोनों स्ट्रक्चर दिखाने की कोशिश करूं तो ये स्ट्रक्चर mitochondria और ये स्ट्रक्चर chloroplast, दोनों को बनाने का तरीका मैंने एक ही तरीके से बताया, बस थोड़ा सा फ़र्क आपको सामने दिख रहा होगा।